विधायक हेमंत कटारी के भाई पर आरोप लग रहे हैं, टोल टैक्स कर्मचारी के साथ मारपीट का यारोप है, टोल प्लासा से निकलने नहीं दिया तो वगात हो गया, अटेर विधायक के भाई सहत 9 लोगों पर F.I.R. हुई है, CCTV, रेकॉर्डिंग, DVR, साथ ले गए कर रहे हैं, विधायक के भाई पर ये गंभीर आरोप, मारपीट का भी आरोप लग रहा है, और साथ ये साथ CCTV वहां से निकाल करके ले गए, CCTV रिकॉर्डिंग, DVR के साथ ले गए, विधायक के भाई पर मारपीट के आरोप हैं, तो ये भिंड में पूरी घटना देखने को एक संकी आशिक लड़की का पीछा करता हुआ नजरा रहा है, ये सिर्फिरा लड़की की गोली मार कर हत्या कर दीता है, कतले से पहले कि ये आखरी 35 सेकंड होश उडाने वाले हैं, देखिए सरे रह लड़की का मडर सिसी टीवी में कैज़ शूट आउट संकी आशिक की चानलेवजित शादी करो वर्ना मरो शादी से इंकार संकी आशिक का इंतिकाम वो देखो थत्यारा भाग रहा है मौस से पहले के वो आखरी 35 सेकंड सनक इंतिकाम हैवानित भरे ये वो 35 सेकंड है जो यकिनन किसी के भी रॉंक्टे खड़े कर दे नर्सिंगपूर के गोटे गाउं में रेल्वे स्टेशन से घर जा रही थी 20 साल की लड़की इस CCTV फुटेश में एक लड़का भी साथ जाते हुए दिखाई दे रहा है जो थोड़ी दूरी पर चल रहा है जैसे वो लड़की से कुछ बात करने की कोशिश कर रहा हो या कहे पीछा कर रहा है लेकिन लड़की कोई बात नहीं कर रही थी और फिर इस CCTV फुटेश में ऐसी तस्वीर कैद हुई जो थर्ला कर रख देती है अचानक इस लड़के ने पिस्टल निकाली और सरह रहा लड़की की कनपटी पर गोली मार कर हत्या कर दी गोली बहत नस्दीक से मारी गई थी उसके बाद ये हत्यारा भागता हुआ नजर आया आरूपी का नाम है देविंद्र पटेल उर्फ डीके बीती रात गोटे गाउं हस्पिकल से थाना प्रभारी गोटे गाउं को एक लिखित सूचना प्राप थी प्रक्ण में हमने हत्या का अपराद पंजीबद किया है धर्मिशाला की सामने सिंधी कॉलोनी के पास ही संसिनी के जवारदात हुई अब जरा इस सिर्फरे आशिक की सोशल मीडिया प्रोफाइल देखिए जिसमें लिखा है जो मेरा है वो मेरा है चाहे दोस्त हो या मोहबबद आरूपी ने 29 नमंबर को फेस्बुक का ये कवर फोटो बनाया था आखिर जवारदात के पीछे की वज़ा क्या है म्रतक लड़की के घरवालों की माने तो अकसर देविंद्र उनकी बेटी को परिशान करता था म्रतक लड़की जवलपूर के कैफे में काम करती थी गोटे गाउं से जवलपूर अपडाउन करती थी आरूपी गोटे गाउं का रहने वाला है जो वारदात वाले दिन कतल के इरादे से ही आया था साथ में पिस्टल लेकर पिलिस की माने तो आरूपी देविंद्र शादी की जितका रहा था और जब लड़की ने शादी से इंकार कर दिया तो इस सिर्फिरे ने लड़की को ऐसी खौफनाक सजा दी पिलिस थाने से महस सो से दो सो मीटर की दूरी पर ये वारदात हुई इस संकी की इस जिद ने लड़की के परिवार को जो जख्म दिया है क्या ये जख्म कभी भर पाएगा नर्सिंग पूर में आशिश चैन के साथ बिर रपोर्ट न्यूस 18 मध्रप्रदीश 36 गर और चलिए बागे बढ़तें कांकेर से बड़ी खबर की बात कर लेते हैं पूलस और सुरक्षा बलों को बड़ी काम्याबी हासल हुई है चार नकसलियों को गिरफतार किया है आई इड ये ब्लास्ट में ये नकसली शाबल थे बियस अफ जवान अखिलेश शहीद हुए थे जन मिलेशिया संगठन से ये नकसली जुड़े थे तो बियस अफ जवान अखिलेश की जान चली गई थी शहीद हो गए थे वो आपको बता दें पूलस और सुरक्षा बलों को बड़ी काम्याबी इस मामले में हासल हुई है चार नकसलियों को गिरफतार किया गया है आई इड ब्लास्ट में ये नकसली शामल थे की अब गिरफतारी पुई है कतल की वर्दात अपने आप में हैरान करने वाली है बाइक पर दो लड़के अपने पता को बठा कर ली जाते हैं घुमाने के लिए नहीं बलके कतल के रादे से दोनों बेटे बड़ी बहरेमी से पता का कतल करते हैं और फ़र ड्रामा करते हैं आप भी देखिए संसनी केच खुलासा एक कतल लोन खत्म वीज दिन से दफन राज पत्थर से वार पेता का मड़र एक छूट से कतल का पर्दाफाश वो कातिलों के साथ जा रहा था पेतों का बदलापुर एक कतल लोन खत्म गर्स के लिए पिता का खत्ल तहकीकात के वो बीज दिन इन बीज दिनों में एक शक्स की हत्या की तफ्तीश चल रही थी जिसकी पत्थर से कुचल कर बेरहमी से हत्या की गई मामलाधार के पीतंपुर का है बृतक भूला सोनी के जिंदगी के पन्ने खंगाले गए घरवालों से भी पूस्ताच हुई कहीं किसी रंजिश में तो इस वारदात को अंजाम नहीं दिया गया इस बेज पुलिस को सबसे एहम सुराग मिला कॉल डिटेल्स मॉबाइल लोकेशन और दूसरा सुराग बृतक भूला सोनी पर कर्ज की कहानी जिसने कई बैंक से लोन लेकर रखा था क्या इस लोन और कर्ज से ही इस कतल का कनेक्शन तो नहीं था और पुलिस का शक सही निकला रंजिश की थिवरी खारज हुई अब तहकीकात की दिशा और शक की सुई घरवालों की तरफ हुई मृतक भूला सोनी के बेटे दीपक सोनी और सचिन सोनी से पुलिस ने पूस्ताच की लगातार दोनों बेटे पुलिस वालों को गुमराह करते रहे वारदात वाले दिन पिता कैसे क्राइम सीन तक महुँचे इस बात में बेटों ने जो जूट बोला बस इसी से कतल का रास खुला आरुपी बेटे पिता को बाइक पर बैठा कर ले गए थी इस खौफना किरादे से कि आज तो पिता का काम तमाम करना है सवाल है आखिर रिष्टों के कतल का प्लॉट क्यों रचा गया तो पहली वज़े थी कर्ज की कहानी बोला सुनी ने कई बैंक से लोन लिया था 16 लाग का कर्ज था इस कर्ज से बेटे परिशान थी दूसरी वज़े थी पिता का शराबी हुना पिता की प्रताणना से मां हमेशा तंग रहती थी हुला पतनी पर जुल्म ढ़ाहता था विचना के दौरान गयात हुआ कि मृतक ने काफी कर्जा ले रखा था जिसका बीमा भी मृतक के नाम पे था और मिर तक जो आए दिन सराब पी के घर में ग्रह कलेस करता था जिससे तंग आकर उसके दौनों लड़कों ने एक सुनिश्चित योजना के तहत कर्ज से छुटकारा पाने और ग्रह कलेस से मुक्ती के लिए उसकी पत्थर से कुचल के हत्या कर दी थी दोनों ने अपना जुर्म सुईकार कर लिया गया है दोनों को हिरासत में ले जाके बेज़ दिया गया है रिष्टों के कतल की ये दोनों वजह बनी सीसी टीवी फुटेज कॉल डेटेल्स और एक जूट ने कतल का परदाफाश किया धार से नवीन मेहर के साथ वेर और पोर्ट निव्जेटीन मध्यप्रदेश 36 गण ये खुलासा उसकाल कोठरी का जहां सपने दम तोड़ देते हैं मानवत तसकरी का वो राकेट जिसमें बेबस लड़कियों की होती है सौतेबासी आखर इस बिसाथ के और कितने महरे साथ फेरे के नाम पर और कितनी लड़कियों को इस गिरों ने बनाया है शिकार दीखे रेपोर्ट थोखा फरेब हैवानिया चारखंड टू एमपी फरोसे के सौधागर मोहरा बनी वो साथ फेरे मानवत तसकरी का खेल इस गैंग के और कितने महरे ये गैंग भरोसा जीतता है जो बेबसी और मजबूर लड़कियों का फायदा उठाता है एक ऐसा रेस्की ओपरेशन जिसने खरीद फरोक केस खेल का खुलासा किया है मानवत तसकरी का वो खेल जिसमें जारखंड की रहने वाली लड़की को काम दिलाने के बहाने बुलाया गया लेकिन काम क्या था ये सुनेंगे तो आपके भी होश उड़ जाएंगे लड़की को जारखंड के धनबात से लाने वाली एक महला ही थी जिसने लड़की को एक गिरोह को बेच दिया ये खेल यहीं खत नहीं हुआ इल्जाम है कि उन खरीदारों ने लड़की को किसी और को बेच दिया जब रन शाधी करा दी ये कुछ दिन पूर पुलिस को सूचना मिली थी कि दूसरे राज्जियों से लाकर यहां पर लड़कियों को खरीदा बेचा जा रहा है इसी अधार पर पुलिस ने काम करते हुए एक पीडिता को रेस्क्यू किया है जारखंड से जब पीडिता लड़की की परीचित लड़की ने छतर पुराकर थाने में रिपोर्ट की तब इस खरीद फरुक के खेल का खुलासा हुआ पुलिस ने रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया लड़की को काल कोटरी से रिहा कराया और ये चार आरुपी जिसमें दो महिलाएं भी शामिल हैं उन्हें गिरफतार किया उससे पूछताच करने पर ये पता चला कि उसको जारकंड के धनबाज जिले से यहां लाकर महिलाओं द्वारा बेचा गया था बेचने वाली महिला और खरीदने वाले लोग को गिरफतार किया गया है दो महिला दो पुरुष आरूपी बने हैं इसमें पुलिस ने आई पीसी की धारा तीन सो सत्तर, तीन सो चेटर, पांच सो चे के अंतरगत मामला कायम किया मानव तसकरी की काल कोटरी में कलंकी की क्या सिर्फ ये एक ही कहानी है इस गैंग के और कितने मोहरे कितनी बेबस लड़कियों का इस गिरोह ने सौदा किया है तफ्तीश जारी है चतरपुर में नरेंदर सिंग परमार के साथ बेर और पोर्ट, न्यूजेटीन मध्यप्रदेश, 36 गड़ शादी के लिए क्या कोई किसी का कतल कर सकता है एक महिला ने ऐसा ही प्लोट रचा उसने अपने बॉइफ्रेंट का कतल नहीं किया बलकि शादी के लिए अपने पती की हत्या की साज़श रची जो कतल में शामल प्रीमी से पल-पल की खबर ले रही थी वो शादी के इस सपने सजा रही थी लेकिन इस शादी के लिए किसी का कतल होना जरूरी था सुनने में शायद आपको हैरानी होगी लेकिन इस मडर मिस्ट्री में ऐसा ही हुआ शादी और मडर का आपस में कनेक्शन क्या है तो इसकी लिए उस कतल के बारे में पहले आपको बताते हैं 36 गड़ के खेरागड में टिंगा माली के जंगल में विजेश की लाश मिली थी सिर्फ पर पत्थर से वार करके हत्या की गई उसके बाद मरतक के मोबाइल को कहीं और फेका गया बाइक कहीं और मिली कॉल डिटेल्स से दो आरोपी अरेस्ट हुए हेमंद और लाला लेकिन एक और मास्टरमाइंड का अरेस्ट होना बाकी था 36 गड़ के खेरागड से गातापार जंगल पलीस MP के पन्ना पहुँची पवई के बिरासन गाओ जहां अंतिम संसकार में शामिल होने आई ये आरोपी भागने की फिराख में थी कहानी अब तक आपको उलची हुई लग रही होगी तो आईए इसे शीशे की तरह साफ करते हैं बिरिजेश की कतली के लिए हेमन और इस महिला ने मिलकर पार्टी का प्लान बनाया था यानि हेमन बिरिजेश को अपने साथ ले जाएगा खुब शराब पिलाएगा उसके बाद हत्या होगी हत्या से पहले और बाद में पलपल की जानकारी कतली की ये मास्टर माइन ले रही थी लेकिन इस मास्टर माइन का रास तब फाश हो गया जब हेमन और उसका साथी लाला अरिस्ट हुए जिसने बताया ब्रिजेष की पत्नी सही सुना अपने ब्रिजेष के कतली की साजश में उसकी पत्नी शामिल थी ब्रिजेश इसकी पत्नी की बीच अकसर अन्बन होती रहती थी जगड़ा फसाद इस बीच हेमंद की एंट्री हुई हेमंद से ब्रिजेश की भीबी शादी करना चाहती थी शादी के लिए पती के कतली की पतनी ने साजिश रची लाजनान गाउ से राकिश यादव के साथ विरल रपोर्ट न्यूज एटीन मद्र प्रिदेश चतिस गर दखाएंगे वारदात लाइफ जो एल्थीफ से लेकर एटियम में सिंध्मारी करने वाले बदमाश लाइफ होंगे सबल वाला गिरो किस शहर में मचा रहा है शोर ये भी बताएंगे आप भी देखिए तीन शहर तीन गैंग लाइफ तीन शहर वारदात लाइफ गुना की गवाही लाइफ कहीं एटियम में सेंध्मारी कैमरे में कैद हुए जोल्थीफ कहीं फैक्टरी में चोरो का धावा जुर्म की गवाही देती हुई ये तीन लाइफ तस्वीरे हैं कोई बदमाश तीसरी आख संग आग में चोली कर रहा है कोई तीसरी आख से ही सबूत मिटाने की कोशिश कर रहा है सबसे पहली तस्वीर चिंदवाडा की है तीन जोल्थीफ जोल्री शॉप में देखी कैसे दाखिल हुए दुकान का शटर कैसे खोला तीनों ने दुकान में एंट्री की शोकेस खोल कर जोल्री पर हाथ साफ किया सोने चांदी के जेवर ऐसे ले उड़े ये चोड चिंदवाडा के नर्सिंगपूर मार्क पर ये जोल्री शॉप थी अब इस CCTV फुटेज से बदमाशों की तलाश चारी है अब ज़रा एटीम में सेंदमारी करने वाले इस क्रोहों को देखी है मुरेना की सबलगर कस्वी के अमितकर स्कूल के पांस में ये एटीम है पहले मास लगाया ये बदमाश दाखिल हुआ दूसरा साथी गेट पर खड़ा था और अंदर वाला या आरोपी वायर काटने लगा इस गिरोहों में चार आरोपी है दो बाहर पहरा दे रहे थे गेस कटर से एटीम को काटा गया और 21,46,000 पार कर इस गिरोहों ने पुलीस के होश रा दिये अब इन CCTV फुटेज से पुलीस गिरोहों का पता लगा रही है चिंदवाडा मुरेना के बाद खरगों जिले के बढ़वा में चोर मचा रहे हैं शोर बढ़वा थाना इलाके के इंडुस्ट्रियल एरिया में चोरू ने धावा बोला छे फीट की दिवार फैंसिक के तार काट कर पार की देखिए लाइव तस्वीर सब्बल लेकर नकाप पोशी बदमाश ओफिस के अंदर दाखिल होकर चोरी की वारदात को अंजाम दे रहे हैं इसके बाद इनका निशाना ये दूसरी फैक्टरी थे ये गिरो सीडियों से दूसरी फैक्टरी में चोरी करने के इरादे से जाने वाला था लेकिन कुतों के भोकने पर बदमाश इस फैक्टरी पर चोरी नहीं कर पाए ये तीन तस्वीरे सवाल कर रही है आखिर किस गैंग का ये काम है चिंदवाड़ा में राजिश करमेली, मुरेना में अमिच शर्मा और करगोन में अशुतोष परोहित के साथ बिरो रपोर्ट न्यूज एटीन मध्यप्रदीश चुतिसकर और इसे के साथ ही फिलहाल के लिए बुलिटन में इतना ही करते ही पिलहां ताही है